नमस्कार साथियों, मैं Raksha Academy की तरफ से अंजनेय अभिषेक तिवारी आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हम MPPSC की एक जो नया सिलेबस आया है उसके अकॉर्डिंग COMPUTER के बारे में डिस्कशन कर रहे थे और COMPUTER के हमने दो तीन लेक्चर्स में COMPUTER, COMPUTER के टाइप, COMPUTER का जो डेवलपमेंट था कि कहाँ तक पहुँचा वहाँ तक हम कर चुके थे। अब हम आधुनिक COMPUTER में जब पहुंच गए तो आधुनिक COMPUTER मतलब COMPUTER के आधुनिक युग में आ गए, तो आधुनिक युग में आने के बाद हमने COMPUTER के जो आधुनिक युग था उसको पांच भागों में बांट दिया, जिसे हमने नाम दिया COMPUTER की पीढ़ियां। और जब हमने इसे पांच भागों में बांट दिया तो जो हमारे COMPUTER का आधुनिक युग शुरू होता है वो शुरू होता है 1946 से। COMPUTER का जो आधुनिक युग शुरू होता है वो शुरू होता है 1946 से, और 1946 से अभी करंट तक जो चल रहा है वो COMPUTER का मॉडर्न युग चल रहा है, आधुनिक युग चल रहा है, मॉडर्न आधुनिक युग चल रहा है, मॉडर्न एरा चल रहा है, जहां पर हम COMPUTER के जो डेवलपमेंट था उस डेवलपमेंट की बात करेंगे, कर चुके थे कि कैसे कैसे COMPUTER बना, कैसे कैसे चार्ल्स बेबेज और बाकी चीजों ने खोज की और उस खोज को बनाया। तो उसमें हमने ये पढ़ा था कि COMPUTER के जो फादर थे वो क्या थे, चार्ल्स बेबेज थे। COMPUTER में जो प्रोग्रामिंग करती थी उनके वो उसके जो प्रोग्रामिंग के जो फादर बने मतलब कि एडा अगस्ता, हालांकि वो लेडी थी लेकिन हम जनक को हमेशा फादर में ही रखते हैं तो इसलिए हमने उनको क्या बोला, एडा अगस्ता, जिन्होंने मशीन लैंग्वेज और बाइनरी लैंग्वेज की खोज की जिसके द्वारा हम COMPUTER को इंस्ट्रक्शन दे सकते थे। अब इसके तहत COMPUTER तो बन गया। उसके बाद फिर हमने क्या देखा कि जब जनगणना हुई तो एक व्यक्ति निकल कर आए और उस व्यक्ति ने क्या किया, उन व्यक्ति ने एक कंपनी बनाई और उस कंपनी के आधार पर उन्होंने एक टैबलेटिंग मशीन बनाई और उस टैबलेटिंग मशीन को उन्होंने बेचा। और फिर बाद में वही कंपनी जो COMPUTER के क्षेत्र की छोटी मोटी कंपनियां थी उनको एक्वायर किया, मतलब खरीदा, आपस में मिलाया और एक विश्व की आज सबसे बड़ी कंपनी है रिसर्च एंड डेवलपमेंट, किसके फील्ड में, COMPUTER के फील्ड में, आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। तो वही कंपनी ने फिर क्या किया, कई सारे और COMPUTER बनाए जैसे मार्क फर्स्ट और हार्वर्ड के हार्वर्ड आइकन के साथ मिलकर। और इसी के बाद अब COMPUTER की जो पीढ़ी आई, जो इस पीढ़ी में हुआ, COMPUTER की जो जनरेशन हुई, जो मॉडर्न युग हुआ, मॉडर्न युग में हमने जब इसे पांच भागों में बांट दिया तो पांच भागों में जब हमने बांटा तो इसमें हमारी सबसे पहला भाग क्या था, फर्स्ट जनरेशन। फर्स्ट जनरेशन, प्रथम पीढ़ी।
फर्स्ट जनरेशन, प्रथम पीढ़ी। अब जब प्रथम पीढ़ी के COMPUTER आए तो प्रथम पीढ़ी के COMPUTER क्या था कि जब चार्ल्स बैबेज और बाकी चीजों ने लोग COMPUTER बनाया था, वो COMPUTER एक कमरे के आकार के होते थे, क्योंकि उसमें उन्होंने बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक चीजों का प्रयोग ना करके मैकेनिकल चीजों का प्रयोग किया था। बड़े-बड़े मोटर्स लगाए थे और उन बड़े-बड़े मोटर से कैलकुलेशन होता था। तो उसमें क्या होता था, एक कमरे या एक हॉल के बराबर बहुत ज्यादा ऊर्जा भी लगती थी, एनर्जी भी लगती थी। और दूसरी चीज क्या था, वो बहुत बड़े विशाल होते थे, कई सारे लोगों की जरूरत पड़ती थी। और जब कई सारे लोगों की जरूरत पड़ेगी जहां पर, तो यदि कोई व्यक्ति, एक व्यक्ति है और एक काम करता है तो एक बहुत सारे काम करता है तो वो उसको इफिशियंसी के आधार पर कर सकता है। लेकिन कई सारे व्यक्ति जब एक काम को मिलकर करते हैं तो हर व्यक्ति का दिमाग अलग-अलग होता है, तो कहीं ना कहीं ह्यूमन एरर होती है। तो वहां पर क्या थी, एरर्स ज्यादा थी, समय ज्यादा लगता था, काम ज्यादा होता था। तो उसके बाद कुछ चीजों पे सुधार किया गया। तो वहीं पर जब हम फर्स्ट जनरेशन की बात करते हैं तो फर्स्ट जनरेशन के तो शुरुआत तो हो गई थी 1942 से और कब तक गया था, 1955 तक। लेकिन इस जनरेशन का पहला COMPUTER निकल कर आया था 1946 में। तो हम डेवलपमेंट ऑफ COMPUTER में 1945 तक की बात कर चुके थे। अब हम बात करेंगे 1942 से, जो कि हमारा 1946 से, जो कि हमारा मॉडर्न एरा कहलाएगा, COMPUTER का मॉडर्न आधुनिक युग कहलाएगा। और यहाँ पे हम COMPUTER का और विकास देखेंगे कि आज हमारे पास जो हाथ में छोटी सी डिवाइस है उस डिवाइस में कैसे कैसे चेंजेस लाए गए और क्या-क्या चेंजेस आए, क्या-क्या फीचर्स थे, क्या-क्या चीजें थी, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। इसी डिस्कशन में हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर देखते हैं तो पहले हम देखते हैं 1946। 1946 में दो वैज्ञानिक थे, एक वैज्ञानिक थे एकर्ट और एक वैज्ञानिक थे मूचली। एकर्ट और मूचली नाम के दो वैज्ञानिक थे और इन वैज्ञानिकों ने एक COMPUTER डिजाइन किया जिसे बोला इन्होंने इनियाक। इनियाक बोला तो ई से हो गया इलेक्ट्रॉनिक, एन से हो गया न्यूमरेटर यानी न्यूमेरिकल, आई से हो गया इंटीग्रेटर, ए से हो गया एंड और सी से हो गया कैलकुलेटर। इसका फुल फॉर्म बहुत ज्यादा पेपर में पूछा जाता है तो आपको याद रखना है। Electronic numerical integrator and calculator, ये एक इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER था जो कि सामान्य कार्यों के लिए बनाया गया था और यहीं से प्रथम पीढ़ी के लिए हुआ। तो सामान्य कार्यों के लिए पूछा जाता है, सामान्य कार्यों के लिए बनाया गया, सामान्य कार्यों के लिए बनाया गया पहला COMPUTER कौन सा था? तो पहला COMPUTER सामान्य कार्यों के लिए बनाया गया जो था वो इनियाक था। किसने बनाया था? एकर्ट और मूचली ने बनाया था। कब बनाया था? 1946 में बनाया था। लेकिन इनियाक में क्या था कि जो हमारी एडा अगस्ता जी थी, उन्होंने प्रोग्रामिंग तो बाइनरी में की थी, मशीन लैंग्वेज में की थी, तो प्रोग्रामिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत जाती थी। हमें हर इंस्ट्रक्शन, हर निर्देश को देने के लिए बार-बार प्रोग्रामिंग करनी पड़ती थी और बार-बार हमें प्रोफेशनल लोगों की ज़रूरत पड़ती थी। अब जब प्रोफेशनल लोगों की ज़रूरत पड़ रही है, बार-बार हमें प्रोग्रामिंग करना पड़ रहा है, तो फिर हमारे लिए अब दिक्कत आ गई। जब दिक्कत आई तो उस दिक्कत को सॉल्व करने के लिए एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था वॉन न्यूमैन। एक वैज्ञानिक साहब थे वॉन न्यूमैन। वॉन न्यूमैन ने क्या किया, वॉन न्यूमैन ने एक कॉन्सेप्ट दी, अवधारणा दिया। इस कॉन्सेप्ट ने उन्होंने ये बोला कि हम मैनी प्रोग्राम्स को, मैनी प्रोग्राम्स या इंस्ट्रक्शंस को, को एक साथ कंपाइल कर देते हैं, एक साथ कंपाइल कर देते हैं। एक साथ कंपाइल करने का मतलब क्या है कि हम अलग-अलग एडिशन भी, सब्ट्रैक्शन भी, मल्टीप्लाई भी और ये भी सबको एक इंस्ट्रक्शन में डाल देते हैं। COMPUTER को जब जो इंस्ट्रक्शन की जरूरत पड़ेगी वो खुद ही ले लेगा। तो हमारे लिए प्रोग्रामिंग करना, उसे निर्देश देना आसान हो जाएगा। तो उन्होंने क्या किया कि यदि मुझे ऐड करना था तो अलग से देना पड़ता था इंस्ट्रक्शन, अगर मुझे सब्ट्रैक्ट करना है तो अलग से देना पड़ता था। तो उसने, उन्होंने क्या कहा कि हम क्या करते हैं, सभी प्रोग्राम को एक जगह कंपाइल कर देते हैं, आपस में इंटरलिंक करके चलते हैं, जिससे क्या हो जाए, हमारे प्रोग्राम में जो प्रोग्रामिंग करना जटिलता थी उस जटिलता को कम कर दिया जाए, उस कठिनाई को दूर कर दिया जाए या ना के बराबर कर दिया जाए। तो अब इन्होंने क्या किया, जब वान न्यूमैन ने संग्रहित प्रोग्राम मतलब मैनी प्रोग्राम्स इंस्ट्रक्शन को एक साथ कंपाइल करने की वो दे दी, तो इसके बाद एक नया COMPUTER बनाया गया जो इनियाक का एडवांस वर्जन था, एडवैक। एडवैक जो इनियाक का एडवांस वर्जन था, जहां पर ई से मतलब हो गया, एडवैक का फुल फॉर्म जो होगा तो E D V A C. Full form आपको याद करने पड़ेंगे, टुकड़े में याद करो। ई से इलेक्ट्रॉनिक, डी से डिस्क्रीट, वी से वेरिएबल, और अब हर काम के लिए हमें इंस्ट्रक्शन की जरूरत नहीं पड़ रही, मतलब कि क्या हो गया, ऑटोमेटिक, और सी से हो गया COMPUTER. तो electronic discrete auto variable automatic computer. क्या अब यहाँ पे डिस्क्रीट, डिस्क्रीट का ही मतलब होता है कि बहुत सारी चीजों को एक जगह आपस में एक एक करके लिंक कर देना, और यही जो लिंकअप था यही किसका कॉन्सेप्ट दिया गया था, वॉन न्यूमैन का दिया गया था, जॉन वॉन न्यूमैन। इसीलिए आधुनिक COMPUTER युग का फादर वॉन जॉन न्यूमैन को कहा जाता है मॉडर्न युग के। अब इसी के आधार पर इसमें उन्होंने क्या किया, इसमें उन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया था उस पर क्या दिया था कि बाइनरी लैंग्वेज में प्रोग्राम स्टोर करना, बाइनरी लैंग्वेज में प्रोग्राम स्टोर कर देना कि हमें बार-बार प्रोग्राम टाइप नहीं करना पड़े, वो प्रोग्राम स्टोर रहे और जब जरूरत पड़े COMPUTER ऑटोमेटिक उस प्रोग्राम को ले ले। अब इसके बाद तो हो गया, तो जो COMPUTER बनकर निकला था वो जनरल पर्पज के लिए था, मतलब नॉर्मल यूज के लिए बनाया गया था, लेकिन हमारे लिए तो पर्पज बहुत सारे होते हैं। तो फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ चौवन में, 1954 में एक नया COMPUTER बनाया गया जो कि किसके पर्पज से था, बिजनेस पर्पज से था। बिजनेस पर्पज से एक COMPUTER बनाया गया जिसे नाम दे दिया गया यूनिवैक, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक COMPUTER. और जब यूनिवर्सल ऑटोमेटिक COMPUTER बना दिया गया तो यूनिवर्सल ऑटोमेटिक जो COMPUTER था इसमें क्या था, ये बनाया किसके लिए गया था, इसको जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन ने बनाया था और यही था यूनिवैक। तो यूनिवैक जो इनियाक बना वो जनरल पर्पज के लिए, यूनिवैक बना वो किसके लिए बना था, बिजनेस पर्पज के लिए, और कब बना था, उन्नीस सौ चौवन में। तो यूनिवैक उतना नहीं पूछा जाता जितना यूनियाक पूछा जाता है। उसी के बाद उन्नीस सौ चार में क्या हुआ कि अब हमारे पास क्या थे COMPUTER के बहुत सारे, यहाँ पे COMPUTER तो अब यूनिवैक और वो तो आ गए, मैंने क्या बोला COMPUTER मैकेनिकल बन रहे थे, लेकिन अब तो COMPUTER इलेक्ट्रॉनिक आ गए। तो क्या हुआ था कि उन्नीस सौ छियालीस उन्नीस सौ चौवन के जो COMPUTER बने थे वो सब बने थे किससे, वैक्यूम ट्यूब से। अब जब वैक्यूम ट्यूब से बने हुए थे तो वैक्यूम ट्यूब की खोज किसने की थी, John Ambrose Fleming. John Ambrose Fleming भाई साहब थे, इन्होंने क्या किया था, वैक्यूम ट्यूब का बना दिया था। और वैक्यूम ट्यूब एक्चुअल में क्या थी, इस प्रकार की एक ट्यूब होती थी जिसके अंदर दो इलेक्ट्रोड लगे होते थे और ये इलेक्ट्रोड के बीच में ऐसी पतली सी तार लगी होती थी और वैक्यूम एयर भरी होती थी, वैक्यूम एयर भरी होती थी। और इसका काम क्या था? इसका काम था ऑन और ऑफ, मतलब कि ये एक प्रकार की स्विचिंग डिवाइस थी। स्विचिंग डिवाइस जैसे आपके घर में प्लग होता है ऑन और ऑफ। एक बात याद रखो, COMPUTER में हमेशा हम जो डेटा भेजते हैं वो डेटा होता है वन और जीरो। वन का मतलब हो गया ऑन और जीरो का मतलब हो गया ऑफ। तो जब एक बार ऑन एक बार ऑफ होगा, जैसे दो की जो बाइनरी होती है, दो की बाइनरी होती है वन जीरो, तो अगर मुझे दो भेजना है तो एक बार वन जाएगा, एक बार जीरो जाएगा, और जीरो और वन और जीरो मिलकर क्या बन जाएंगे, ऑफ ऑन। तो ये क्या COMPUTER को पता चलेगा दो। तो ये ऑन ऑफ एक स्विचिंग डिवाइस थी जो वैक्यूम ट्यूब की तरह वर्क करती, वैक्यूम ट्यूब था, ये एक स्विचिंग डिवाइस थी, ऑन ऑफ ऑन ऑफ। तो वन जीरो वन जीरो, और वही वन जीरो बाद में कन्वर्ज होके क्या बन जाता था, हमारे लिए डिजिटल बनता था टू और जीरो का। तो इसकी खोज जो की थी, इसकी खोज की गई थी किसने, वैक्यूम ट्यूब में। और जो फर्स्ट जनरेशन के जितने भी COMPUTER थे, फर्स्ट जनरेशन के जो COMPUTER थे, सभी फर्स्ट जनरेशन के COMPUTER में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था। तो अब वैक्यूम ट्यूब बन गया। अब इसमें जो था, अभी अगर मैं फर्स्ट जनरेशन की COMPUTER की बात करूं तो उसमें क्या-क्या चीजें प्रयोग की गई थी, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो फर्स्ट जनरेशन के जो COMPUTER थे उसमें पहली बात तो क्या प्रयोग किया गया, वैक्यूम ट्यूब, जिसके बारे में हमने जान लिया। दूसरा प्रयोग किया गया था, इसमें जो प्रोग्राम लिखे जाते थे, अब तो निर्देश देने पड़ेंगे ना, तो निर्देश देने के लिए मशीन और असेंबली लैंग्वेज का प्रयोग किया गया। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि असेंबली लैंग्वेज का प्रयोग सबसे पहले किस जनरेशन के COMPUTER में किया गया। तो इसमें क्या था, मशीन और असेंबली लैंग्वेज का प्रयोग किया गया। अब जब मशीन लैंग्वेज की बात आती है, मशीन लैंग्वेज की खोज किसने कर दी थी, एडा अगस्ता ने। लेकिन एडा अगस्ता ने खोज कर दी थी किसकी, मशीन लैंग्वेज की। लेकिन असेंबली लैंग्वेज की खोज किसने की थी, असेंबली लैंग्वेज की खोज हुई थी उन्नीस सौ बावन में। एक वैज्ञानिक थे डॉक्टर ग्रेस हूपर। याद रखना इस बात को, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि असेंबली लैंग्वेज की खोज किसने की थी, असेंबली लैंग्वेज की खोज की थी डॉक्टर ग्रेस हूपर ने। कब की थी, उन्नीस सौ बावन में। और इन दोनों लैंग्वेज का प्रयोग कहाँ किया गया, इन दोनों लैंग्वेज का प्रयोग किया गया था आपका प्रथम पीढ़ी के COMPUTER यानी कि फर्स्ट जनरेशन के COMPUTER में। आप आगे बढ़ते हैं और तीसरी बात, इसमें किसका प्रयोग किया गया था, इसमें डेटा को स्टोर करने के लिए मैग्नेटिक टेप का प्रयोग किया गया था।
और सबसे ज्यादा पंच कार्ड का, जिसके बारे में हम डेवलपमेंट ऑफ COMPUTER में पढ़ चुके थे। उसके बाद इसका सबसे ज्यादा प्रयोग कहाँ किया जाता था इस तरीके COMPUTER का? वैज्ञानिक क्षेत्र में। वैज्ञानिक क्षेत्र में इसमें इसकी जो इसमें जो एक खामी क्या थी, इस जनरेशन के COMPUTER की जो खामी थी वो क्या थी? बल्क में ऊर्जा का, बल्क में ऊर्जा चाहिए होती थी, बल्क में ऊर्जा, बहुत ज्यादा ऊर्जा लगती थी, एक कमी थी। अब जब बहुत ज्यादा ऊर्जा लगती थी तो दूसरी बात कि इसकी प्रोसेसिंग स्पीड धीमी थी, बहुत धीमे काम करते थे, प्रोसेसिंग स्पीड धीमी थी। दूसरी बात क्या थी कि इसमें जो था एरर्स की संभावना अधिक थी, क्योंकि बहुत सारे लोग लगते थे, एरर्स की संभावना अधिक थी। जैसे मेरे इंटरव्यू के समय मुझसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि एक नाव में एक शेर है और एक नाव में सौ शेर है, तो कौन सी नाव पहले किनारे पे पहुंचेगी? तो देखो, जिस काम को सौ दिमाग लगा के करेंगे वो काम कहीं ना कहीं खराब होगा, लेकिन जिस काम को एक दिमाग लगा के करेगा वो काम सक्सेसफुल होगा। तो यहाँ पर क्या था, जब बहुत सारे लोग थे, अब बहुत सारे लोग मिलकर एक COMPUTER को ऑपरेट करते थे, तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी के माध्यम से कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी होगी, और वो जो गड़बड़ी होगी वही आपकी क्या कहलाती थी, एरर्स हो जाता था। तो इसमें एरर्स की संभावना अधिक होती थी और प्रोसेसिंग स्पीड ज्यादा हो, कम होती थी। अब जब प्रथम पीढ़ी के COMPUTER में ये दिक्कत आई तो इस दिक्कत को, और इसमें दूसरी बात कि इसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम था, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा था, बैच प्रोसेसिंग। और इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे जब ऑपरेटिंग सिस्टम आपको मैं पढ़ाऊंगा, क्योंकि आपके सिलेबस में ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो आगे बढ़ते हैं। तो अब इसमें जो खामियां थी उस खामियों को दूर करने के लिए हमने आगे बढ़े और सेकंड जनरेशन पे आए। सेकंड जनरेशन में अब हम आ गए। जब हम सेकंड जनरेशन में आए, आगे बढ़े, इन खामियों, जो खामियां निकल रही थी उन खामियों को हमें दूर करना था। तो सेकंड जनरेशन वहां पर चला था 1955 तक। यहाँ पे कुछ किताबों में उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ चौसठ मिलता है, कुछ किताबों में उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ चौसठ मिलता है, दो किताबों में मिलता है। आपको प्रेफर करना है ये वाला, दो हैं, अलग अलग हैं। अब इसमें अगर मैं बात करूं तो उस समय क्या हुआ था कि 1947 में बेल लेबोरेटरीज, जो इलेक्ट्रॉनिक की सबसे बड़ी लेबोरेटरीज थी, बेल लेबोरेटरीज थी, इस बेल लेबोरेटरीज में एक ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया गया। अब कब हुआ? 1947 में। किसने एक ट्रांजिस्टर के जो फादर कहे जाते हैं वो क्या थे? दो लोग थे, John Bardeen, William Shockley, William Shockley और वाल्टर ब्रिटन। ये जो तीन थे, इन तीनों ने मिलकर ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया और ट्रांजिस्टर जो था वो वैक्यूम ट्यूब का अपडेटेड था, अपडेटेड। और ये एक कैसी डिवाइस थी? ये एक सेमीकंडक्टर डिवाइस थी। जब ट्रांजिस्टर पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा। सेमीकंडक्टर डिवाइस थी टेक्नोलॉजी में, सेमीकंडक्टर डिवाइस था। इसका भी काम क्या था? इसका भी काम था ऑन और ऑफ। लेकिन अब यहाँ पे ऑन ऑफ क्या था? Plus five volt minus five volt, मतलब वन और जीरो। जब COMPUTER को प्लस फाइव वोल्ट जाता था वन, और जब COMPUTER को माइनस फाइव वोल्ट जाएगा जीरो, मतलब ऑन ऑफ की कंडीशन पे चलने लगा। और जब ये ऑन ऑफ की कंडीशन में चलने लगा तो वैक्यूम ट्यूब, अब वैक्यूम ट्यूब इतनी बड़ी बड़ी होती थी, बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी होती थी, विशाल होती थी, उसको चालू करने के लिए ऊर्जा की जरूरत पड़ती थी बहुत ज्यादा। लेकिन यहाँ पे वहां पे बल्क में ऊर्जा हो रही थी, यहाँ पे ऊर्जा में कमी आई। कमी कहाँ से आई? Plus five volt minus five volt. अब आपको किसी COMPUTER को चलाने के लिए कितने वोल्ट की जरूरत है? फाइव वोल्ट की जरूरत थी, प्लस या माइनस। अब जब ऊर्जा में कमी आ गई, ऊर्जा में कमी आई और जो ये ट्रांजिस्टर थे बहुत छोटे-छोटे होते थे, तो जो साइज था वो भी कम हो गया। साइज कम हुआ तो मैन पावर कम हुई, मैन पावर कम हुई तो एरर्स भी कम होना शुरू हो गई। तो दो, दो कमियां और दूर कर दी गई, साइज कम हो गया। अब इसमें क्या किया गया, जब इसमें किया गया तो दूसरा क्या किया गया, अब यहाँ पे वहां पे मशीन लैंग्वेज थी, अब यहाँ पर हाई लेवल लैंग्वेज आ गई। हाई लेवल लैंग्वेज का प्रयोग किया गया और हाई लेवल लैंग्वेज का प्रयोग किया गया तो कौन-कौन सी भाषा निकल कर आई? एक भाषा आई कोबोल और एक भाषा निकल कर आई आपकी फॉरट्रान। कोबोल का मतलब था common oriented, common business oriented language, B छूट गया ना, COBOL common business oriented language. और फॉरट्रान का था फार्मूला ट्रांसलेशन या फार्मूला ट्रांजिशन, ट्रांसलेशन। अब कोबोल जैसे नाम से है, ये बिजनेस पर्पज के लिए थी, फॉरट्रान, फॉरट्रान क्या थी? फॉरट्रान आपकी क्या है? फार्मूला, फार्मूला मैथ में होते हैं, मतलब ये साइंटिफिक कैलकुलेशन के लिए थी। तो अब इसमें हाई लेवल लैंग्वेज का यूज किया जो कि साइंटिफिक कैलकुलेशन का था। अब जब साइंटिफिक कैलकुलेशन का था तो बात आती कि इसको डेवलप किसने किया? इसको डेवलप किया था आईबीएम ने। दोनों लैंग्वेज को डेवलप किया था आईबीएम ने। तो आईबीएम ने तो ब-, COMPUTER में जो डिवाइस लगाई गई वो क्या थी? ट्रांजिस्टर था। और COMPUTER में जो लैंग्वेज यूज की गई वो कौन सी थी? हाई लेवल लैंग्वेज थी इंस्ट्रक्शन देने के लिए। अब अगर इसमें स्टोरेज की बात करो कि इस COMPUTER में जो स्टोरेज था तो वहां स्टोरेज क्या था? वहां स्टोरेज पंच कार्ड और मैग्नेटिक टेप था। तो यहाँ पर भी क्या हुआ कि मैग्नेटिक टेप को तो एज इट इज रखा गया, लेकिन यहाँ पर पंच कार्ड की जगह आप यूज कर लिया गया मैग्नेटिक डिस्क का, टेप और डिस्क का। अब मैग्नेटिक डिस्क मतलब कि फ्लॉपी डिस्क। तो मैग्नेटिक टेप जैसे आप पुराने जमाने के वीडियो कैसेट्स देखते हो या कैसेट्स जो देखते थे जो टेप में लगती थी, उस वही जो टेप होती है वो यहाँ यूज की गई डेटा स्टोर के लिए। इसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम आया काम करने के लिए वो कौन सा आया? बैच प्रोसेसिंग, बैच प्रोसेसिंग और टाइम शेयरिंग। अब यहाँ पे टाइम से भी शेयर करने लगे कि अभी इसका इस समय पे ये काम होगा, इस समय पे ये काम होगा, ये इसकी जानकारी हम जब देखेंगे तो आगे देखेंगे। ओएस। फिर आप बात आई कि अब इसका उपयोग क्या हो गया, व्यापक रूप से होने लगा, व्यापक रूप से। तो ये थे क्या सेकंड जनरेशन के COMPUTER जिसमें ये ये चीजें लगी। अब जब सेकंड जनरेशन के हुआ तब भी जो प्रोसेसिंग थी वो ट्रांजिस्टर के माध्यम से होती थी, और ट्रांजिस्टर तो बड़े-बड़े ट्रांजिस्टर भले छोटे थे पर सर्किट तो बहुत ज्यादा बड़ा था। तो COMPUTER की साइज कम तो हुई, कमरे से तो कम हो गई, लेकिन अभी भी इतनी साइज थी कि उसको हैंडल, हैंडलिंग करना या इधर से उधर ले जाना कठिन था। तो फिर क्या हुआ, उसमें हम आगे बढ़े और आगे बढ़े तो हम पहुंच गए थर्ड जनरेशन में। जब हम थर्ड जनरेशन में पहुंचे तो जो थर्ड जनरेशन के COMPUTER थे, थर्ड जनरेशन के COMPUTER कब से कब तक हो गए, 1964 में थे। यहाँ पर अब पहुंच गए हम 1964 से 1975 तक। और ये जो युग था इसमें COMPUTER का विकास बहुत तेजी से हुआ था। थर्ड जनरेशन में COMPUTER का विकास बहुत तेजी से होना शुरू हो गया था। और अब हम ट्रांजिस्टर की जगह आ गए किस पे, अब माइक्रोचिप पे। तो उन्नीस सौ अंठावन में आईसीआई, जो कि क्या थी, किसने बनाई थी, जैक किल्बी।
जो पुराने समय के होंगे उन्होंने मतलब 1991, 1992 में उन्नीस सौ निन्यानवे संतानवे वाले साल के होंगे, उन्होंने वो देखा होगा शक्तिमान। शक्तिमान में था ना किल्विस, तो वही है। और जैक भी था साइंटिस्ट, तो आईसी, आईसी को बनाया किसने था? जैक किल्बी ने। और ये इसका फुल फॉर्म क्या था? Integrated circuit. अब इंटीग्रेटेड सर्किट मतलब क्या हो गया? बहुत सारे तारों का मायाजाल, और इंटीग्रेटेड मतलब जोड़ दिया, तो इसमें कई सारे ट्रांजिस्टर आपस में जोड़ दिए गए और एक छोटी सी चिप, छोटी सी चिप बना दी गई। कई सारे ट्रांजिस्टर जोड़कर एक छोटी सी चिप बना दी गई, उसको इंटीग्रेटेड। इंटीग्रेटेड मतलब होता है जोड़ना। तो यहाँ पे क्या किया गया, जो बहुत सारे ट्रांजिस्टर एक बड़े सर्किट में लगे हुए थे उसको छोटा-छोटा करके सॉफ्टवेयर के माध्यम से एक छोटी सी चिप में डाल दिया गया, इतनी बड़ी सी। अब जब सर्किट और भी कम हो गए, पर यहाँ पर भी कहानी वही थी, प्लस का फाइव वोल्ट माइनस का फाइव वोल्ट, तो ऊर्जा में कोई खपत नहीं आई, जीरो और सॉरी वन और जीरो, ऑन और ऑफ। तो काम वही था, बस ट्रांजिस्टर और जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट थे उसको छोटी-छोटी आईसी में शिफ्ट कर दिया गया और कई सारी आईसी लगा दी गई। तो सर्किट पहले रूम के बराबर COMPUTER था, वो छोटा होकर थोड़ा सा और छोटा हुआ, अब उसको भी और छोटा सर्किट और भी इंटीग्रेटेड कर दिए गए, तो अब आईसी में आ गया। तो अब जहां पे लाखों करोड़ों ट्रांजिस्टर लग रहे थे वहां पर अब हजारों आईसी लगने लगी। तो अभी भी सर्किट छोटा नहीं हुआ था, पर उतना छोटा हो गया था कि हम उसे हैंडल कर सकते थे, कैरिंग ले जा सकते थे। तो अब लाखों से जहां पे करोड़ों वैक्यूम ट्यूब लग रही थी वहां से हम लाखों में आए, लाखों के, के बाद अब हम आ गए हजारों में। और जब हम हजारों में आ गए तो अब हम किसका यूज करने लगे, आईसी का करने लगे। और आईसी में हमने क्या किया, इसमें हमने क्या किया कि हमने सिलिकॉन और जर्मेनियम की क्या ली, प्लेट ली, और उस पे हमने क्या किया, प्रिंटिंग कर दी। जैसे हम कागज पे प्रिंट करते हैं वैसे ही हमने प्रिंटिंग कहाँ की, सिलिकॉन और जर्मेनियम में। इसके लिए जो हमने टेक्नोलॉजी यूज की, टेक्नोलॉजी यूज हुई कौन सी, टेक्नोलॉजी यूज हुई एसएसआई और एमएसआई। एसएसआई और एमएसआई यहाँ पे जगह नहीं, नहीं है, यहाँ पे लिख देता हूं SSI, small scale of integration, और एमएसआई मतलब मीडियम स्केल ऑफ इंटीग्रेशन। इसमें हम सॉफ्टवेयर के माध्यम से पहले डिजाइन करते हैं, फिर जैसे आपकी पेंटिंग वेंटिंग डिजाइन होती है, सर्किट डिजाइन करते हैं, फिर सर्किट को हम स्पेशल प्रिंटर के माध्यम से सिलिकॉन और जर्मेनियम की सतह पर प्रिंट कर देते हैं। तो ये हो गया। अब यहाँ तक तो चीजें हो गई। अब जब यहाँ पे हो गया तो अब आती है स्टोरेज की बात। डिवाइस तो हमने यूज कर ली प्रोसेसिंग के लिए, अब स्टोरेज की बात आई। जब हमने स्टोरेज की बात की तो स्टोरेज में हमने यहाँ पर मैग्नेटिक टेप तो हम लेकर चल ही रहे थे, इस पे तो हमने कोई अंतर किया नहीं। मैग्नेटिक टेप और मैग्नेटिक टेप के साथ हमने क्या किया, सेमीकंडक्टर में भी चलेगा, सेमीकंडक्टर स्टोरेज में चलेगा। मैग्नेटिक टेप के साथ सेमीकंडक्टर स्टोरेज में आ गए। सेमीकंडक्टर स्टोरेज में आ गए तो हमने रोम और रैम का प्रयोग करने लगे, और यहीं से रोम और रैम का प्रयोग COMPUTER में शुरू हुआ, क्योंकि हमारे पास अब सेमीकंडक्टर स्टोरेज आ गया था। मैग्नेटिक टेप। अब COMPUTER का उपयोग व्यक्तिगत और व्यावसायिक हुआ। अब यहाँ पे हाई लैंग्वेज जो आई, अब जो लैंग्वेज आई वो लैंग्वेज कौन सी थी, पास्कल और कोबोल, पास्कल और बेसिक, ये दोनों लैंग्वेज हो गई और इन दोनों लैंग्वेज का आविष्कार हो गया। इसमें जो ओएस आया, ओएस क्या हुआ, रियल टाइम हो गया। जो इसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर अलग-अलग आने लगे, अलग-अलग। पहले हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर एक साथ आते थे, लेकिन फिर क्या हुआ कि जिसको जैसी सॉफ्टवेयर की जरूरत है, जैसे हार्डवेयर की जरूरत है, वो वैसे उसको यूज कर सकता है। और इसी समय हमने प्रथम व्यावसायिक COMPUTER बनाया 1965 में। 1965 में हम प्रथम व्यावसायिक COMPUTER लेकर आए, COMPUTER पीडीपी फर्स्ट नाम से प्रथम व्यावसायिक COMPUTER लेके आए, जो कि एक मिनी COMPUTER था, मिनी COMPUTER था। और इसे बनाया था डीईसी ने, डीसी ने बनाया था, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन ने इसे बनाया था। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर चीजें और छोटी हुई। अब जब हमने आईसी में आ गए तो अब हम आ गए फोर्थ जनरेशन में, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें COMPUTER को क्या करना था, छोटा करना था। तो जब हम COMPUTER की फोर्थ जनरेशन में आ गए, फोर्थ जनरेशन ऑफ COMPUTER, Fourth generation of computer. तो जब हम COMPUTER की फोर्थ जनरेशन में आ गए तो फोर्थ जनरेशन में आने के बाद हमने क्या किया, आईसी की जगह अब हम किस पे आ गए, माइक्रो प्रोसेसर में। अब माइक्रो प्रोसेसर में आ गए तो माइक्रो स्पेस प्रोसेसर में हमने क्या किया, एलएसआई और वीएलएसआई टेक्निक का प्रयोग किया। वहां पे हमने क्या किया था, एसएसआई का टेक्निक का प्रयोग किया था, यहाँ पे हम उसी का और बड़ी टेक्निक लेके आए, एलएसआई और वीएलएसआई। और एलएसआई और जो वीएलएसआई लेके आए तो इसमें हमने क्या किया, जो इसका एरिया था वो 1975 से 1989 था। इसमें हमने क्या किया कि अब देखो एक बात समझो कि हमने वैक्यूम ट्यूब से कहाँ चले गए, वैक्यूम ट्यूब को छोटा किया तो हमने ट्रांजिस्टर बनाया, ट्रांजिस्टर से हमने क्या बना दी, आईसी बना दी। मतलब एक आईसी में हम कई सारे ट्रांजिस्टर लगा दिए। ट्रांजिस्टर के बाद हम आ गए माइक्रो प्रोसेसर में, और जब हम माइक्रो प्रोसेसर में आ गए तो हमने क्या किया कि कई सारे जो कई सारे जो वो थे उसमें हमने कई सारी आईसी लगा दी। अब यहाँ पे हम ट्रांजिस्टर नहीं लगा रहे, हम आईसी लगा रहे। यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, यहाँ पे हम ट्रांजिस्टर लगा रहे थे। अब इसी ट्रांजिस्टर से हम वहां पे क्या चले गए, यहाँ पे गए और यहाँ पे हमने क्या लगा दिया, आईसी। यहाँ पे हमने लगा दिया आईसी। तो हमारा जो वर्जन था ये फर्स्ट था, ये सेकंड में थे, ये थर्ड में आए और थर्ड के बाद हम फोर्थ में चले गए। यहाँ पे हमने जो टेक्निक यूज की थी वो एसएसआई थी, स्मॉल स्केल ऑफ इंटीग्रेशन और मीडियम एमएसआई, मीडियम स्केल। लेकिन यहाँ पे जो टेक्निक यूज की वो हमने क्या यूज कर ली, एलएसआई और वीएलएसआई, मतलब लार्ज स्केल और वेरी लार्ज स्केल। और यहीं पे हमने माइक्रो प्रोसेसर डिजाइन किया। और माइक्रो प्रोसेसर जो बनाया था वो इंटेल कंपनी ने बनाया था, 4004, जो COMPUTER में प्रयोग किया गया था, है ना। तो यहां से क्या हुआ, इंटेल कॉर्पोरेशन ने पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया था। सन की बात करो तो सन हो गया 1970। 1970 में इंटेल नाम की एक कंपनी थी जिसने पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया था 4004 नाम का, जिसमें उन्होंने क्या किया। तो अब आपको समझ में आया कि वैक्यूम ट्यूब से ट्रांजिस्टर का बना, फिर ट्रांजिस्टर से हम आईसी में आ गए, आईसी से हम माइक्रो प्रोसेसर में आ गए। माइक्रो प्रोसेसर में हमने क्या किया, कई सारे आईसी को यहाँ लगा दिया। तो सर्किट अब क्या हो गया कि अब हम हजारों जो थे आईसी थे वहां से हम करीब 100 माइक्रो प्रोसेसर में आ गए। अब जब 100 माइक्रो प्रोसेसर में आ गए तो अब यहाँ पे क्या हुआ, अब यहीं पे बात आ जाती है कि इसको बनाया किसने था, तो इसको बनाया था जो फादर थे वो याद रखना एम ई हॉफ।
एम ई हॉफ, इन्होंने ये इसके माइक्रो प्रोसेसर के फादर थे, आविष्कारक थे। अब हम बात करें तो इसमें क्या हुआ, इसमें स्टोरेज की बात करो तो स्टोरेज क्या हुआ, स्टोरेज यहां पर आ गया आपका हार्ड डिस्क और मैग्नेटिक टेप का प्रचलन खत्म हो गया और फ्लॉपी डिस्क, बाकी सेमीकंडक्टर मेमोरी तो चली ही रही थी। फिर उसके बाद इसमें क्या हुआ, रैम की क्षमता बढ़ गई, COMPUTER में इंटरनेट का प्रयोग बढ़ गया, लैन का यूज होने लगा, नेटवर्किंग आ गई, लैन का यूज होने लगा, लैन का यूज होने लगा। उसके बाद क्या हुआ, पैरेलल कंप्यूटिंग हो गई, एक साथ आप कई सारे काम कर सकते थे और जो प्रोसेसर थे वो मल्टीटास्किंग हो गए, एक साथ कई सारे टास्क को वो परफॉर्म करने लगे। तो यहाँ से यहाँ पर भी क्या हुआ, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर आ गया। दूसरी चीज जीयूआई का विकास हो गया। जैसा COMPUTER जो आप चलाते हो आजकल, पहले जो था, इसके पहले था हमें COMPUTER के कमांड्स याद करने पड़ते थे, कमांड्स टाइप करने पड़ते थे। यहाँ पर क्या हुआ, अब हमारे पास कमांड की जगह सिंबल था, हम सिंबल पे क्लिक करते थे और चीजें ओपन हो जाती थी। तो जीयूआई आया, जीयूआई का विकास आया और जीयूआई पर पहला COMPUTER पर पहला यूजर COMPUTER, जिसको यूजर COMPUTER किसने बनाया था, यूजर COMPUTER बनाया था एप्पल ने, जीयूआई पे बेस। तो यहां से आ गया हाई लेवल लैंग्वेज। अब यहीं पे जो लैंग्वेज की बात करो तो लैंग्वेज यहाँ पर सी लैंग्वेज का विकास हो गया। और आपसे पूछा जाता है फर्स्ट जनरेशन की लैंग्वेज कौन सी है, सेकंड जनरेशन की लैंग्वेज कौन सी है, थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज कौन सी है, फोर्थ जनरेशन की लैंग्वेज कौन सी है। तो फोर्थ जनरेशन में हमारे पास क्या आ गया, सी लैंग्वेज आ गया। और यहीं पे मैंने क्या बोला, 1977 में प्रथम व्यावसायिक माइक्रो COMPUTER, माइक्रो COMPUTER बना। और वो COMPUTER किसने बनाया था, एप्पल कंपनी ने, किस नाम से, एप्पल सेकंड नाम से। और इसमें जीयूआई का भी बेस किया गया। अब जब जीयूआई की बेस हो गई तो ये थी फोर्थ जनरेशन। फोर्थ जनरेशन के बाद अब अगली जनरेशन में आते हैं, तो अगली जनरेशन जो थी वो थी फिफ्थ जनरेशन। जब अब हम फिफ्थ जनरेशन की बात करते हैं तो फिफ्थ जनरेशन थी 1989 से अभी कंटिन्यू चल रही है, 1989 से। इसमें क्या हुआ, इसमें ultra large scale of integration आ गया और कई सारे माइक्रो प्रोसेसर को एक प्रोसेसर में बदल दिया गया, जिसमें आप बोलते हो dual core, quad core, Octa core, I three, I five, I seven, I ten, I nine, ये जो प्रोसेसर आ रहे हैं ये सब क्या है कि कई सारे, तो हमने आईसी को प्रोसेसर में अब एक चिप ली, उसमें अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन किया और कई सारे म्यूपी जोड़ दिए, मतलब कई सारे माइक्रो प्रोसेसर अब आ गए। तो अब जो डिवाइसेस चिप कितनी हो गई, एक हो गई। और ऑक्टा कोर, तो डुअल कोर मतलब दो प्रोसेसर, ऑक्टा क्वाड कोर मतलब चार, ऑक्टा मतलब आठ, यहाँ पे सिक्सटीन या thirty two, thirty two, sixty four, ऐसे बढ़ता जाएगा। तो ये थी। तो यहाँ पर क्या हुआ, large scale of inter integration आ गया, अल्ट्रा लार्ज स्केल, और ये एडवांस वर्जन आ गया, है ना। तो जो आप देखते हो वो है। तो आप सौ में से एक डिवाइस आ गई, और एक डिवाइस आ गई तो COMPUTER और छोटा हो गया और आपके हाथ में छोटा सा आ गया। तो ये चीजें हो गई। अब यहीं पे क्या हुआ, यहीं पे अब आपकी चीजें और बढ़ी, ऑप्टिकल डिस्क आ गई स्टोरेज के लिए, बाकी चीजें तो थी, ऑप्टिकल डिस्क आ गई, ऑप्टिकल डिस्क आ गई। दूसरी चीज Java, C plus plus, dot net जैसी लैंग्वेज का विकास हो गया। तो ये सारी लैंग्वेज का विकास हो गया। अब जब ये लैंग्वेज का विकास हो गया तो दूसरी बात यहाँ पे क्या हुआ, पैरेलल प्रोसेसिंग आ गई, पैरेलल प्रोसेसिंग आ गई। और पैरेलल प्रोसेसिंग के साथ यहीं पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई, खुद की बुद्धिमत्ता आ गई। और यही चीजें जो थी, यही चीजें, और दूसरी चीज W W W, internet, email, इन सब का भी विकास कहाँ हुआ, यही हुआ। और ये जनरेशन अभी कंटिन्यू चल रही है, और ये जनरेशन तब खत्म होगी जब पूरी तरीके से COMPUTER आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इतना एडवांस हो जाएगा कि वो आप खुद ही इंस्ट्रक्शंस लेगा और निर्देशों का पालन करेगा, उसके लिए किसी दूसरे ह्यूमन की जरूरत नहीं पड़ेगी निर्देशों को देने के लिए। तो ये थे COMPUTER का जो पीढ़ी थी उसके बारे में जानकारी, और इससे क्वेश्चंस आपके बनते हैं। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं उसके डाउट दूंगा। और Raksha Academy ऐप पे आप मैसेज वो डालिएगा, क्वेरी डालिएगा, वहां पर भी मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। तो यहाँ तक का आपका चैप्टर जो था वो कंप्लीट हो गया। कल से हम COMPUTER का बेसिक आर्किटेक्चर पढ़ेंगे, जिसमें हम ये पढ़ेंगे कि इनपुट डिवाइस क्या होती हैं, आउटपुट डिवाइस क्या होती हैं, प्रोसेसिंग डिवाइस क्या होती हैं, क्या होते हैं सॉफ्टवेयर, क्या होते हैं हार्डवेयर, ये सारी चीजों को डिटेल में और अच्छे से डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए और Raksha Academy के साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।